नमस्कार दोस्तों, AD CIVIL SERVICES classes में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब जानते हैं कि bpsc के छात्रों के द्वारा कल 7 दिसंबर को पटना में पैदल मार्च का आयोजन किया गया है और ये पैदल मार्च जो है पटना कॉलेज से स्टार्ट होगा। इसी बीच दिलीप कुमार ने यह घोषणा की है कि जो छात्र दिल्ली में रह रहे हैं और किसी कारणवश वो बिहार नहीं आ पा रहे हैं तो वो दिल्ली में ही रहकर अपना शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन करें और आंदोलन को सफल बनाएं। तो आप देख लीजिए कि इन्होंने ट्वीट में क्या कहा है। एक मिनट, यहाँ पर कि अन्याय, अत्याचार और शोषण के खिलाफ अपने हक और अधिकार के लिए 7 दिसंबर को सुबह 10 बजे सभी स्टूडेंट पटना कॉलेज आइए, पैदल मार्च छात्र आंदोलन होगा। जो स्टूडेंट्स दिल्ली में रहेंगे वे दोपहर 1 बजे बिहार भवन जाकर ज्ञापन दीजिए। ठीक है, 1 बजे इन्होंने बिहार भवन जाकर ज्ञापन देने की बात कही है। और शाम 5 बजे श्यामा प्रसाद मुखर्जी, यहाँ पर लिखा हुआ है कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी की मूर्ति के पास इकट्ठा होकर शांतिपूर्वक अपनी मांग रखी है दिलीप कुमार, और इन्होंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर दिया है। इसका अर्थ ये हुआ कि एक तरफ जहाँ बिहार में छात्रों का आंदोलन होगा, वहीं दिल्ली में भी छात्र जो है आंदोलन करेंगे और यह आंदोलन जो है शांतिपूर्ण तरीके से सम-, अ, शाम को 5 बजे रखा गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो जो भी स्टूडेंट दिल्ली में हैं वो इसमें भाग ले और इस आंदोलन को सफल बनाएं, क्योंकि दोनों तरफ से एक दबाव बनाने की कोशिश की जाएगी। बिहार में तो दबाव बनेगा ही, दिल्ली में भी अगर प्रोटे-, प्रोटेस्ट होता है तो इसका काफ़ी व्यापक मैसेज, अ, सरकार के पास और आयोग तक पहुंचेगा कि इसका काफ़ी, अ, ज़ोरदार तरीके से विरोध किया जा रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, धन्यवाद।